आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, question कह रहे हैं कि मेटल जो है वो क्रिस्टलाइज करता है bcc lattice में, उसकी unit cell as length जो है वो अबाउट 300 पिकोमीटर है, उसका molar mass इतना है, आपको density जो है मेटल की बतानी है इन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। सो आपको यहाँ पर समझना होगा, अगर मैं देखो बात करती हूँ यहाँ पर आपकी density की, राइट, density ऑफ मेटल की अगर मैं बात करती हूँ, सो density का बेसिकली फॉर्मूला होता है हमारे पास कि आपके पास mass upon volume, right. Basically mass of, अगर unit cell की मैं बात कर रही हूँ तो मास ऑफ unit cell लोगे divided by volume of unit cell. Clear? So देखो मास ऑफ unit cell क्या होता है, आपको पता है कि आपके एन ए एटम्स का जो मास होता है वो एम होता है। सो, हमारे पास जेड एटम्स मतलब number of lattice points per unit cells का मास क्या हो जाएगा, Z into M upon N A. So ये हमारे पास क्या होता है कि Z Z is into M upon N A जो है ये मास ऑफ आपका unit cell है। सो, यहाँ से मेरे पास density का फॉर्मूला क्या आ गया, density हो जाएगी Z into M upon N A, right, into आपके पास क्या है वॉल्यूम। क्लियर? सो आपसे बेसिकली बोला क्या गया है, आपको density ऑफ द मेटल जो है वो निकालनी है। ओके, सो देखो आपका जो मेटल है वो क्रिस्टलाइज कर रहा है bcc में। फॉर bcc आपकी जो Z की वैल्यू होती है, number of lattice points per unit cell, वो 2 होते हैं, राइट। molar mass जो है वो आपको ऑलरेडी गिवन है 50। अवोगैड्रो नंबर क्या होता है 6.022 into ten to the power twenty three, right. And volume की अगर बात करते हैं तो एच लेंथ आपको गिवन है दैट इज ए, और वॉल्यूम होती है ए क्यूब, राइट। सो ये हो जाएगा आपका थ्री हंड्रेड, 300 का क्यूब। बट एक चीज़ समझनी होगी, मुझे यहाँ पर density जो है वो सेंटीमीटर में निकालनी है और वो आपको एच लेंथ जो है वो पिकोमीटर में गिवन है, फाइन। देखिए एक पी-, पिकोमीटर में हमारे पास ten to the power minus ten आपके क्या होते हैं सेंटीमीटर होते हैं। सो ये आपका क्या हो जाएगा, देखो 100 divided by six point zero two two into ten to the power twenty three into ये हो गया 300 का क्यूब और into ten to the power minus ten का भी क्यूब लोगे ताकि आपका, अ, सेंटीमीटर में आ जाए। तो ये हो गया ten to the power minus thirty, right. So यहाँ से आप देखोगे अगर आप इसको सॉल्व करते हो, सो देखो कितना हो जाएगा ये आपका, अगर मैं सॉल्व करती हूँ, अ, देखो 300 divided by six point zero two two into ten to the power क्या हो जाएगा यहाँ पर minus seven into three three ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven into ten to the power again आपके पास यहाँ पर क्या होगा, आपके पास क्या है आपका ये हो जाएगा 6, राइट। सो ये आएगा ten to the power minus one, मतलब ऊपर आपका आ जाएगा thousand divided by six point zero two two into twenty seven. So just मुझे ये सॉल्व करना है, सो हम एक बार देख लेते हैं आपके पास क्या है six point zero two two into अगर मैं पहले ट्वेंटी सेवन करती हूँ, सो ये आ रहा है आपका thousand divided by one sixty two point five nine four, right. Further इसको सॉल्व करती हूँ, सो दिस इम्प्लाइज density जो है Right. So this implies density जो है वो आपकी किसके इक्वल हो जाएगी, 1 डिवाइडेड बाय 162.594। सो ये आ रहा है मेरे पास आपका देखो 6.15, राइट, इंटू टेन टू दी पावर आपका हो रहा है, अगर मैं बात करती हूँ माइनस थ्री इंटू हमारे पास क्या है थाउजेंड, सो ये आ रहा है 6.15। सो यहाँ से मैं आंसर अगर चेक करती हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली हम 6.2 भी ले सकते हैं, सो ऑप्शन 2 करेक्ट होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।